महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के लिए अभी कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। सोमवार को उन्हें मुंबई की एक विशेष अदालत में पेश किया गया। विशेष अदालत ने उन्हें चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में उन्हें 2 नवंबर को गिरफ़्तार किया था। इसके बाद 7 नवंबर को बॉम्बे हाईकोर्ट ने उन्हें ईडी की हिरासत में भेज दिया था। अनिल देशमुख को सोमवार को मुंबई की विशेष अदालत में पेश किया गया। कोर्ट ने उन्हें चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। इस दौरान अपनी तबीयत का हवाला देते हुए पूर्व गृह मंत्री ने घर के खाने के लिए मांग की। कोर्ट ने इस पर कहा कि पहले आप जेल का खाना खाइए, सही नहीं रहा तो विचार करेंगे। हालाँकि कोर्ट ने उन्हें जेल में अलग से बेड की अनुमति दे दी। उन्होंने स्वास्थ्य कारणों के आधार पर इसकी मांग की थी। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री लगातार अपनी गिरफ्तारी को टालते रहे हैं। ईडी की ओर से उन्हें पाँच बार समन किया गया। पहली बार उन्हें 26 जून को समन किया गया था, लेकिन वे नवंबर में ईडी के समक्ष हाजिर हुए। अनिल देशमुख की पत्नी व बेटे को भी ईडी की ओर से दो बार समन जारी किया जा चुका है, लेकिन वे जाँच एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए। पूछताछ के लिए अनिल देशमुख जब ईडी के सामने पेश हुए तो घंटों की पूछताछ के बाद उनको 2 नवंबर को गिरफ़्तार कर लिया गया। उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगा है। उन पर आरोप है कि आर्केस्ट्रा व बार मालिकों से 4.7 करोड़ रुपए उन्हें मिले थे। मुंबई के पूर्व कमिश्नर परमवीर सिंह ने उन पर मुंबई में पब, रेस्टोरेंट और बार से 100 करोड़ रुपए मासिक वसूली करने का आरोप लगाया था। इसके बाद सीबीआई को मामला गया। सीबीआई के केस दर्ज करने के बाद ईडी ने भी अपनी जाँच शुरू की थी। दोस्तों, इस खबर पर आपकी क्या राय है? अनिल देशमुख के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।